विधानसभा चुनाओं की तैयारियां तो जोर शोर से शुरू हो चुकी हैं नेताओं की भगदडमची है कोई नेता अपने अपने पार्टी से टिकट की दावेदारी ठोक रहा है तो कोई अभी से जीत की दावेदारी ठोक रहा है तो कोई खुद को बेहतर नेता साबित करने की होड में लगा है बादली विधानसबा चुनाओ की बात करें तो जनाब किशिमंत्री ओपी धनकड ने अपनी गतिविधिया तेज कर ली है ओपी धनकड पूरी तैयारियों के साथ दलबल सहित चुनाओ में जुट गए है वहीं दूसरी तरफ से उनी की पार्टी से योगित सिलानी ने भी बादली विधानसबा से ही चुनाओी बिगुल बजा दिया है बादली विधानसबा जहां से परदेश के किशी मंतरी ओपी धनकड आते हैं वहीं से योगे सिलानी चुनावी दोड में खड़े हैं योगे सिलानी विजेपी युआ मोर्चा के जिलाय धैक्स और वाइस चेर्मेन हैं अब ये तो समय ही बताएगा कि विजेपी के इन दोनों नेताओं जहां विजेपी धनकड के सिमंतरी हैं तो दूसरी तरफ योगे सिलानी हैं जो विजेपी के गदावर नेता हैं और टिकट का परबल दावेदार कौन होगा टिकट पर कौन अपना हक ले जाएगा अगर टिकट ओपी धनकड को मिलती है तो वो बादली विधासबा चुनाओं में अपनी जीत ही कितनी पैट जमा पाते हैं वहीं योगे सिलानी को मिलती है तो क्या विजेपी की सनाओ को पार लगा पाएंगे हर न्यूज के दर्शकों के आकड़े क्या बोलते हैं या जनता के आकड़े क्या बोलते हैं टिकट का परबल दावेदार इन दोनों नेताओं में से कौन है और जीत का भी कितना दावेदार हो सकता है हमें अपने सुझाओ कमेंट बोक्स में अवश्य करें इक आणिकोने और विकास की कोई एकाणिकोने और डातरेश था पेनर कमल का फूल खिलावन देर बीजेपी ना अट अर जब माGuara राज था अरतर जी का तो गैस आराम्त मिला करती और फिर कांगरेश का दस साल आ लागे ना मिली और मोटी आ लागा फिर गरगर पूँचा दी जब कांगरेस का दुस साल का राज था जब भी एक हमने गैस पे भी राग नहीं लगती थी ते जबाज आप सोनिया मैडम गैस दिला दे क्यों रोग सिलेंडर खड़ी होगी और केक हुया मैं गैस सपड़गी क्यों अनबोल खड़ी होगी अरवाज पाई जब राज करेतर गर गर गैस मिलया करती गाउ गाउ और गड़ी गड़ी मैं फेरी रोज लगया करती और याद मेरे जब आवस है मेरा हिया भड़बर आवस है गलती एक बड़ी होगी दिसोनिया बैड़म गैस दिलादे क्यों रोग सिलिंडर खड़ी होगी खड़ा खड़ा के पैर ठके जर लंबी लंबी लेंड लगें से और फिर भी नंबर नहीं आवद तो गढम राड बड़ी होगी दिसोनिया बैड़म गैस दिलादे अब यह ऐसा नहीं है, आम यह सारे काम कर सकते हैं.